अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज हम इंशाअल्लाह हैदराबादी शादियों में सर्व किया जाने वाला til chicken बनाएंगे। ये बहुत ही आसान सा स्टार्टर है जो इंशाअल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा और बहुत ज़्यादा चटपटा भी है। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे बोनलेस चिकन। यहाँ हमने लिया है साढ़े तीन सौ ग्राम बोनलेस चिकन, यानी three fifty gram boneless chicken लिया है। आप उसे धो लीजिए, ठीक है। उसके बाद इसमें छः से सात टुकड़े हरी प्याज के और चार इंच की अदरक को पतला पतला काट कर इसमें ऐड कीजिए। और उसके बाद इसमें एक tablespoon dark soya sauce और एक टेबल स्पून विनेगर ऐड कीजिए और एक टीस्पून रेड चिली पाउडर इसमें ऐड कर दीजिए। एक टीस्पून सॉल्ट यानी नमक ऐड कीजिए या फिर टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कीजिए और एक पूरा अंडा इसमें डाल दीजिए और पाव कप आप इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड कीजिए। सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, ठीक है। तो ये हमने चिकन को मैरिनेट किया। अब इसे आप इसे आप कुछ देर रख दीजिए, यानी सारे मसालों के साथ इसे रख दीजिए। और फिर हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल को बहुत अच्छी तरह से गर्म कीजिए। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम ये चिकन के पीसेस और हम इसे फ्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पर आप इसे डालिए और फिर कुछ देर मीडियम फ्लेम पर रखकर इसे पकने दीजिए। उसके बाद फिर से आप हाई फ्लेम करके इसे निकाल लीजिए, यानी कुछ देर तलने के बाद आपने इसे फिर से हाई फ्लेम पर रखना है और फिर हाई फ्लेम पर ही आप इसे निकालेंगे तो ये क्रिस्पी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने इसे तल कर निकाल लेना है और आप इसे एक प्लेट में डाल दीजिए। सारा चिकन इसी तरह से तल कर आप निकाल लें। तो हमारा ये चिकन हमने तल लिया। उसके बाद हम सॉसेस बनाए सॉस बनाएंगे। उसमें एक टेबल स्पून शेज़वान सॉस लीजिए, दो tablespoon red chilli sauce डाल दीजिए। उसमें एक टीस्पून रेड चिली पाउडर यानी लाल मिर्च ऐड किया हमने, पाव टीस्पून नमक डालिए और पाव टीस्पून काली मिर्च पाउडर ऐड कीजिए। एक टीस्पून टमाटो केचप ऐड कीजिए और तीन टेबलस्पून हनी मीन्स शहद ऐड कीजिए। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। ये सारी चीज़ें हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। देखिए अब ये हमारे पास सॉस रेडी है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें दो से तीन टेबलस्पून तेल को अच्छी तरह से गर्म कीजिए। दो टेबलस्पून बारीक कटी हुई अदरक, दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन और दो टेबलस्पून ही हरी मिर्च यानी बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। उसे फ्राई करेंगे और फिर इसमें एक tablespoon dark soya sauce add कर देंगे, ठीक है। अब ये जो बनाया गया सॉस था, सॉसेस का मिक्सचर था, वो हम इसमें ऐड करेंगे। अब हाई फ्लेम पर आप इसे कुछ देर फ्राई कीजिए। अब इस देखिए ये सॉसेस जो है अच्छी तरह से पक रहे हैं। उसके बाद आप इसमें एक टीस्पून विनेगर ऐड कीजिए। अगर खटास ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा सा विनेगर और, और आप ऐड कर सकते हैं। अब इसमें फ्राई किया हुआ चिकन ऐड कर दीजिए। फ्राई किया हुआ चिकन ऐड करके आप इसे मिक्स कीजिए।
अब हमने गैस का फ्लेम बंद कर देना है। देखिए, गैस का फ्लेम बंद कीजिए और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद आप इसे प्लेट में निकाल लीजिए। देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है। अब हम इस पर थोड़ी सी तिल छिड़क देंगे। इस तरह से तिल छिड़क दीजिए और छिड़क कर गर्मा गर्म इसे आप सर्व कीजिए। बहुत ही शानदार लगता है, दिखने में भी बहुत अच्छा है और टेस्ट में भी बहुत ही ज़बरदस्त है। ऊपर से क्रिस्पी है, जूसी है और अंदर से सॉफ्ट चिकन है। I hope कि आपको ये चिकन की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिए और अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। इंशाअल्लाह फिर मिलती हूँ एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। Thanks for watching Sabas best classes.